Hey guys, welcome to Source Point. आज हम लोग यहाँ पे स्टडी करने वाले vision ias की यहाँ पे PT365 जो कि हमारी इन्वायरमेंट की है। तो एक बार इंडेक्स देख लीजिए कि आपकी कितनी टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पे हम लोग फॉरेस्ट भी देख चुके हैं, लेक्स एंड वेटलैंड देख रहे थे, कोस्टलैंड देख रहे थे, तो रामसर साइट्स के बारे में देखे थे। देखिए बहुत सारी रामसर साइट्स हमारे इंडिया की न्यू इंक्लूड की गई है वेटलैंड को इस रामसर साइट्स के अंदर, तो वो सारे आप लोग देख लो। देखिए सुखना लेक को भी यहाँ पे डिक्लेयर किया गया है वेटलैंड, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये लेक्स, तो उसके बारे में भी आप लोग ज़रूर लास्ट लेसन देख लीजिएगा। आज अभी हम लोग देखने वाले हैं मैंग्रोव इकोसिस्टम, और जितनी भी यहाँ पर टाइम बचती है और जिस हिसाब से यहाँ पे हमारे पास, अ, टाइम बचता है और टॉपिक रहता है। लेकिन एक चीज़ और मैं बोली थी कि जब हम लोग स्पेसीज के बारे में पढ़ रहे थे तो चाहे वो फ्लोरा हो या फौना हो, तो इसमें किस तरीके से UPSC के द्वारा हर साल क्वेश्चन पूछे गए उसे हम लोग डिस्कस करते हैं। तो थोड़ा टाइम उसमें लग जाएगा और कुछ क्वेश्चन आपका, आपको आंसर बतानी है, कुछ मैं यहाँ पे आपको, आपके साथ शेयर करूँगी। सारे क्वेश्चन का आंसर मैं आप लोग के लिए नहीं छोड़ूँगी, मैं बस आपको यहाँ पे, अ, एक हेल्दी डिस्कशन करूँगी कि आप लोग देखो कि कितना इंपॉर्टेंट है ये वाली सेक्शन, जिसमें कि हम लोग बहुत सारे, अ, जो स्पीसीज़ के बारे में पढ़े थे, जितने भी न्यूज़ में रहते हैं, तो किस तरीके से UPSC क्वेश्चन पूछती है उसको समझिएगा। चलिए पहले क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं, फिर हम लोग लेसन पे वापस आएंगे। देखिए ये 2012 में पूछा गया है कि इनमें से कौन से फॉलोइंग ग्रुप ऑफ एनिमल है जो कि इंडेंजर्ड स्पीसीज के कैटेगरी में आते हैं। अब यहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स का नाम दिया गया है जो कि आप लोग वेल अवेयर होंगे अगर मेरे साथ आप लोग लास्ट वन ईयर से भी कनेक्टेड है तो। Great Indian bustard, musk deer, red panda, Asiatic wild ass. उसके बाद फिर कश्मीर स्टैग आता है, चीता है, ब्लू व्हेल है और फिर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, स्नो लेपर्ड है, स्वैम्प डियर है और ये आपका रिसस मंकी है एंड सॉरस क्रेन है, lion tailed macaque, blue whale, Hanuman langur और चीता। तो देखिए इसमें आपको यही चीज़ें जानने को यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है ना कि क्या आप लोग अवेयर हो कि जो इम्पोर्टेंट हमारे यहाँ की बर्ड्स है, एनिमल्स है, तो उनको किस किस कैटेगरी में रखा गया है। तो आप लोग से इंडेंजर्ड पूछा जा रहा है तो 2012 के हिसाब से ये आंसर बी हो जाएगा। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड अब क्रिटिकली इंडेंजर्ड के कैटेगरी में आ गया, जो कि 2020 में भी हम लोग इसके बारे में क्वेश्चन देखे थे। तो बहुत सारी तो ऐसी क्वेश्चन है जो कि मैं आपको डॉल्फिन के बारे में, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स के बारे में, जो कि मैं, आ, आप स्टार्टिंग से अगर PT365 देख रहे हो तो मैं काफ़ी रिवीजन भी करा चुकी हूँ, तो वो सारे क्वेश्चन को फिर से मैं इंक्लूड नहीं की हूँ, आपका टाइम ख़राब नहीं करना चाहती। बस यहाँ पे एक मोटा मोटा आइडिया ले लीजिए आप लोग कि किस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए। तो अगर आप लोग कश्मीर स्टैग के बारे में भी जानते हो या फिर यहाँ पे आप लोग चीता के बारे में जानते हो जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, फेवरेट यहाँ पे टॉपिक है UPSC का, या फिर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में भी जानते हो तो आप यहाँ पे आंसर निकाल सकते हो। ठीक है, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे बी हो गया। नेक्स्ट आते हैं, यहाँ पे आप देखो कि ब्लैक नेक्ड क्रेन है, चीता अगेन आ गया, फ्लाइंग स्क्विरल है और स्नो लेपर्ड है। तो स्नो लेपर्ड आप देखो यहाँ पे भी है और फिर ये आ गया। ठीक है, ये भी 2012 में ही पूछा गया है। अब इसमें से ये पूछा जा रहा है कि कौन-कौन हमारे इंडिया में नेचुरली पाए जाते हैं। तो नेचुरली कौन-कौन पाए जाते हैं, तो यहाँ पे आपको बताना है कि यानी कि हमारे इंडिया में जो है नेचुरली उनका नेचुरल हैबिटाट है, ऐसा नहीं है कि दूसरे देश के हैं और उनको हम लोग रीलोकेट कर लिए अपने देश में, ऐसा नहीं है।
तो देखिए ब्लैक नेक्ड क्रेन, इसमें आप अगर इतना याद कर पाओ नहीं कर पाओ थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है, लेकिन हाँ स्नो लेपर्ड तो आपको पता होना चाहिए कि ये हमारे यहाँ का ही है क्योंकि हिमालय रीजन में ये आपको देखने को मिलेगा, तो कम से कम आप एक एलिमिनेट कर सकते हो। अब कहीं ना कहीं थोड़ा आपके लिए डिफिकल्ट हो जाएगा, बट ऑल अबाउट यहाँ पे चीता पे डिपेंड करता है कि अगर आपको चीता के बारे में पता है कि इसकी ओरिजिन कहाँ है और नेचुरली ये कहाँ पाया जाता है, तो फिर आप यहाँ पे आंसर निकाल सकते हो। और UPSC भी आपसे यही डिमांड करी कि क्या आपको चीता के बारे में नॉलेज है। शायद उस समय 2012 में ये काफ़ी न्यूज़ में रहा होगा, इसलिए इस तरीके का क्वेश्चन बनाए। तो यहाँ पे देखिए अगर आप चीता यानी कि सेकंड को एलिमिनेट करते हो तो आपका आंसर यहाँ पे निकल गया, जो कि फर्स्ट थर्ड एंड फोर्थ है। Snow leopard, flying squirrel and black necked crane ये हमारे भारत का है, यहाँ पे नेचुरली फाउंड यहाँ पे होती है, लेकिन चीता नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से ये समझिए। नेक्स्ट आइए, ये 2013 की क्वेश्चन है कि बैट्स, बियर्स, रॉडेंट जो फिनोमेना है हाइबरनेशन का वो किस किस तरीके के जानवर में देखने को मिला। First and second, second only, first second third या हाइबरनेशन जो है इनमें से किसी भी स्पेसीज में नहीं देखने को मिलता। हाइबरनेशन होता है जैसे आप देखते हो कि एक्सट्रीम टेम्परेचर हो जाती है, स्पेशली विंटर टाइम में जो है कैसे ये सारे स्पेसीज जो है अपना ख्याल करते हैं। तो बैट्स है, बियर्स है, रॉडेंट है, तो किन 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 के अंदर ये हाइबरनेशन की प्रोसेस होती है, यानी कि ठंड में जो है वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाते हैं। ऐसा तो नहीं है कि ठंड में ये लोग भी स्वेटर वगैरह पहनते हैं, तो ये कैसे प्रोटेक्ट करते हैं। तो बहुत कम ऐसे तरीके के आपको जानवर देखने को मिलेंगे जो कि खुद का रक्षा कर लेते हैं, चाहे बहुत सारी ठंड क्यों ना हो। तो यहाँ पे देखिए ये तीनों बिल्कुल सही है, बैट्स हो गए, बियर्स हो गए, रॉडेंट हो गए, ये तीनों के अंदर ये ऐसे जानवर हैं जो कि हाइबरनेशन इनके अंदर फेनोमेना है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, फर्स्ट सेकेंड एंड थर्ड, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट, ये भी देखिए 2013 या 14 में ही पूछा गया कि अगर आप लोग कंट्री साइड अगर वॉक करते हो और आप कुछ चिड़िया देखना चाहते हो जो कि स्टॉक कर रही है उस cattle, alongside the cattle to seize the insects, यानी कि ऐसे कुछ यहाँ पे बर्ड्स हैं जो अपनी इंसेक्ट्स को वो पकड़ रहे हैं और उनके मूवमेंट के थ्रू, यानी कि ग्रास में जब ग्रास में जब वो चल रहे हैं तो उनके मूवमेंट के थ्रू डिस्टर्ब हो रहा है तब वो पकड़ रहे हैं। तो इस तरीके के बर्ड्स कौन कौन से हैं ये आपको बताना है। पेंटेड स्टॉक, कॉमन माइना या फिर ब्लैक नेक्ड क्रेन। तो देखिए फिर कंटिन्यूस आपसे पूछा जा रहा है, बहुत 2012 का था, ये 13 का है, फिर आपका ब्लैक नेक्ड क्रेन आ गया। तो यहाँ पे आपको बताना है कि आप जब चल रहे हो तो आपको कौन-कौन से ऐसे बर्ड्स देखने को मिलेंगे जो कि आ, अपने इंसेक्ट्स को वो खुद ही पकड़ रहे हैं। तो ये ऐसा कहीं नहीं है कि न्यूज़ में रहा होगा या फिर आपकी आपको इस क्वेश्चन को टैकल करने के लिए बहुत ज़्यादा बुक्स की पढ़ने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा नॉलेज एक्वायर करने की ज़रूरत है। नो, ये एकदम जनरल सा क्वेश्चन है जो आप आम दिनों में भी देखते होंगे ऐसे। तो देखिए कुछ ऐसे चिड़िया हैं जो कि सीज़ करते हैं इंसेक्ट्स को और वो है कॉमन मैना। मैना आप लोग देखते हो कि आप लोग के घर के छतों पे, खिड़कियों पे आते ही होंगे। तो ये बहुत जो भी यहाँ पे आपका डिस्टर्ब होता है ग्रासेस में मूवमेंट से, तो जब भी इंसेक्ट्स आपके निकलते हैं तो उसको ये सीज़ करते हैं। तो कॉमन मैना यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है, तो ओनली यहाँ पे कॉमन मैना हो जाएगा जो कि यहाँ पे आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, देखिए ओनली ओनली का बहुत खेल चल रहा था, तो ये मुझे लगता है 2018 की ये क्वेश्चन है। तो अब नया ट्रिक खेल दिए UPSC के द्वारा कि ओनली ओनली वाले जो है ना ऑप्शन को एलिमिनेट किया जाता था, तो इनके द्वारा एक नया खेल खेला गया कि लो भाई सारे स्टेटमेंट में ओनली है और कोई भी यहाँ पे इनकरेक्ट नहीं है, अब चूज़ करके बताइए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इनके द्वारा कहा गया कि जो एशियाटिक लायन है वो नेचुरली इंडिया में पाए जाते हैं ओनली। डबल हम्प्ड जो कैमल है वो नेचुरली इंडिया में ही पाए जाते हैं ओनली, और वन हॉर्न राइनोसेरस है वो सिर्फ इंडिया में ही पाए जाते हैं ओनली। तो यहाँ पे आपको करेक्ट बताना है, ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो I hope कि आप लोग अपने आंसर ज़रूर दे लिए होंगे, सोच लेते होंगे माइंड में कि कौन-कौन से आंसर है, बट नहीं, इसको आपको सोचना नहीं है। इसके आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि कौन सी सही होगी, क्योंकि काफ़ी ट्रिकी क्वेश्चन था ये, ठीक है। चलिए इसके ये मैं आप लोग के ऊपर छोड़ती हूँ, नेक्स्ट लेसन में हम लोग डिस्कस कर लेंगे। चलिए आइए नेक्स्ट टाइप की क्वेश्चन है यहाँ पे। देखिए ये थोड़ा घुमाने के लिए होता है और ये बस आपके दिमाग को ख़राब करने के लिए UPSC इस तरह का क्वेश्चन देता है, और वो चाहते हैं ना कि आप अपना दो तीन मिनट तो यहाँ पे बर्बाद करके ही जाओ। तो ऐसे क्वेश्चन को या तो आपको निकालना है या तो छोड़ना है, ठीक है। थोड़ा सा सोच पा रहे हो अगर सेकंड राउंड में, थर्ड राउंड में तो ठीक है, नहीं तो इसको आप लोग कर लो या फिर छोड़ दो। ये वाली क्वेश्चन है। देखिए आप कितनी फालतू सी है कि some species of turtles are herbivores, some species of fishes are herbivores, some species of marine mammals are herbivores and some species of snakes are viviparous. तो यहाँ पे आपको करेक्ट बताना है। अब देखिए कुछ सम स्पीसीज कहा जा रहा है, तो ये आप देखो कि टर्टल्स के तो बहुत सारे प्रजाति आते हैं, आप लोग भी जानते हो कि हमारे इंडिया में ऑलिव रिडले टर्टल्स कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो मे बी हाँ हर्बीवोर्स हो सकते हैं। हमारे यहाँ फिशेस की तो प्रजाति की कमी नहीं है, मैरिन मैमल्स की प्रजाति की कमी नहीं है, स्नेक्स की तो वैरायटीज़ की कमी नहीं है, तो ऐसा हो सकता है। सम कहा जा रहा है तो सम स्पीसीज़ में येस it is possibilities यहाँ पे है, तो इसलिए सारे ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। तो इस तरीके के जो क्वेश्चन आते हैं ना, तो उसको आप ऐसे जो है कॉमन सेंस के थ्रू आप लोग इसको लेकर चल सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं यहाँ पे, ये वाइल्ड लाइफ है और कहाँ कहाँ पाए जाते हैं रिवर में, ये आपको बताना है। अब देखिए ब्लू फाइंड मशीर है, तो मशीर उस समय बहुत न्यूज़ में थे, तो Kaveri river, Irrawaddy dolphin, Chambal river और रस्टी स्पॉटेड कैट, ये है ईस्टर्न घाट, ठीक है। ये थोड़ा सा न्यू हो गया, या, या फिर ये आपका जो है ना ये 2019 की क्वेश्चन है, मुझे लगता है उस समय ये न्यूज़ में होगा इसलिए पूछा गया है। तो यहाँ पे बस आपसे ये जानना चाह रहे थे क्योंकि डॉल्फिन काफ़ी फेमस है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो क्या आपको ये पता है कि इरावदी डॉल्फिन कहाँ पाए जाते हैं? इरावदी डॉल्फिन इरावदी रिवर के ही नाम पे है, जो कि आपको देखने को मिलेगा कि कहाँ की रिवर है, तो म्यांमार की रिवर है, है कि नहीं। तो ये हमारे देश में जो है ये आपका म्यांमार में पाया जाता है, चंबल रिवर में ये आपकी डॉल्फिन नहीं पाई जाती है, ओके। और ज़्यादा से ज़्यादा आप ये देखो कि अगर आप सेकंड किसी भी तरीके से at any cost B option आप एलिमिनेट कर सकते हो, तो आप अगर इसको एलिमिनेट करोगे तो आंसर आ जाएगा, चाहे आप महशीर के बारे में जानो या ना जानो, या फिर स्पॉटेड कैट्स के बारे में जानो या ना जानो, ठीक है। इरावदी डॉल्फिन के बारे में तो आपको जानना चाहिए क्योंकि उस समय न्यूज़ में थी। तो ये रही। अब यहाँ पे देखिए इस तरीके का भी क्वेश्चन लगातार दो बार पूछा गया, एक 2019 में पूछा गया है और एक बार 20 में पूछा गया है कि नहीं। अगर कोई पर्टिकुलर प्लांट स्पीसीज है, अगर उसको स्केड्यूल सिक्स में रखते हैं वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के, तो इसका क्या मतलब है, इसका क्या इंप्लीकेशन होगा? एक लाइसेंस की ज़रूरत है उस प्लांट को कल्टीवेट करने के लिए, या फिर इस तरीके के पौधे जो है किसी भी सर्कमस्टांसेस में कल्टीवेट नहीं किया जा सकता, या फिर ये जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है, या फिर इस तरीके के प्लांट इन्वेसिव है और हमारे इकोसिस्टम को हार्मफुल है। तो देखिए फोर्थ ऑप्शन तो गलत है।
अगर ये हार्मफुल होता, इन्वेसिव होता तो इसको स्केड्यूल सिक्स में तो रखा ही नहीं जाता। टोटल यहाँ पे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत सिक्स स्केड्यूल आते हैं। वन टू फिफ्थ में यहाँ पे आपके जानवर होते हैं और सिक्स में स्पेशली प्लांट स्पेसीज को रखा जाता है और वैसे प्लांट स्पेसीज को रखा जाता है जो कि हमारे इन्वायरमेंट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो ये तो कट गया। अब ये जेनेटिकली मॉडिफाइड जो अगर क्रॉप प्लांट होते हैं तो उसको इसमें इंक्लूड ही नहीं किया गया, आज तक कभी आप नहीं सुने होंगे। G M crops are very important but ऐसा कभी नहीं ये देखा गया है कि उसको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत इसको इंक्लूड किया गया है, ठीक है। आपको बच जाना चाहिए, अगर आप सिंसियर कैंडिडेट हैं तो फिर आप ये इस दोनों ऑप्शन में बच जाते हैं कि या तो इसको कल्टीवेट नहीं किया जाएगा किसी भी सर्कमस्टांसेस में या फिर लाइसेंस की ज़रूरत है। तो बी ऑप्शन आपको नहीं लग रहा है कि अगर इसको कल्टीवेट ही नहीं किया जाएगा तो क्या ऐसे पौधे को सिक्स स्केड्यूल में क्यों रखा जा रहा है? सिक्स स्केड्यूल में रखने का मतलब है कि वो जो पौधे हैं ना उसको कंजर्व करना है, क्योंकि या तो वो हमारे इन्वायरमेंट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन्वायरमेंट के लिए तो कंपलसरीली इंपॉर्टेंट है ही, साथ ही हमारे ह्यूमन हेल्थ के लिए भी इंपॉर्टेंट है, उससे बहुत इंपॉर्टेंट आपका जो है या मेडिसिनल उनका रिक्वायरमेंट होगा या फिर मेडिसिनल प्रिपेयर करने के लिए रिक्वायरमेंट होगा या फिर किसी और चीज़ के लिए रिक्वायरमेंट होगा जिसके लिए उस पौधे को कंजर्व किया जा रहा है। तो कंजर्व करेंगे यानी कि कल्टिवेट करेंगे किसी भी सर्कमस्टांसेस के तहत जो है तो करेंगे तभी ना यहाँ पे इस तरीके के पौधे जो है आपके बचेंगे। तो ये बी ऑप्शन का तो कोई तुक ही नहीं बनता कि अगर कल्टीवेशन ही नहीं करना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप ए में आ सकते हैं कि हाँ लाइसेंस लेने की ज़रूरत है इस तरीके के पौधे को कल्टीवेट करने के लिए, आराम से हम लोग कल्टीवेट नहीं कर सकते। या फिर आप समझो इसका अलग एंगल भी अगर आपको सोचना है तो आप ऐसे भी सोच सकते हो कि बहुत सारे ऐसे पौधे हैं जैसे मरीजुआना की पौधे हैं जिसको बैन किया गया है कि आप अपने घर में उसको नहीं लगा सकते, है कि नहीं। लेकिन मरीजुआना के पौधे बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, उससे आप देखो कि बहुत ही ऐसे मेडिसिन बनाए जाते हैं जो कि हमारे हार्ट के लिए, किडनी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए मरीजुआना जो है ना उसको लीगल भी कहा गया है कुछ कुछ कंट्रीज़ में, उस लीगल प्लांट के अंदर लाया गया है, बट हमारे भारत में इसको नहीं लाया गया क्योंकि जानते हैं कि हमारे भारत में यूथ की पॉपुलेशन है और अगर इसको लीगल कर दिया जाए कि ठीक है आप घर में भी इसको उगाइए तो क्या होगा कि हर कोई घर में उगाएगा और फिर उसके बाद यही गांजा वांजा में इसको वीड्स में यूज़ किया जाता है तो फिर और दिक्कत हो जाएगी हमारे यूथ के लिए। तो इसलिए सरकार सारी चीज़ों को देखते हुए इसको बैन करके रखी है, तो इसलिए लाइसेंस लेने की ज़रूरत है इस तरीके के पौधे के लिए भी, तो ये भी आपका ए ऑप्शन में आता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये ट्वेंटी ट्वेंटी का है, ये इंडियन एलिफेंट से रिलेटेड है। एलिफेंट वॉज इन न्यूज़ क्योंकि I think it was in Zimbabwe coast में, जहाँ पे बहुत सारे एलिफेंट की डेथ हो गई थी और एक अनप्रिडिक्टेबल डेथ देखने को मिल रहा था और पता नहीं क्यों, मतलब कि कोई रीज़न नहीं समझ में आ रहा था, बट बहुत सारे ग्रुप्स ऑफ एलिफेंट की डेथ हो रही थी। तो वाजिब सी बात है कि जब इतनी बड़ी न्यूज़ है तो उसके लिए तो क्वेश्चन बनेंगे ही ना। अब ये बहुत जनरल सा क्वेश्चन दिया गया, लेकिन जनरल के साथ साथ आपका एक करंट अफेयर्स को भी चेक कर लिया गया। अब देखिए आपको क्या ये पता है कि एलिफेंट के ग्रुप के जो लीडर होते हैं वो फीमेल एलिफेंट होती है? पता हो नहीं पता हो ठीक है, चलिए।
मैक्सिमम जो जेस्टेशन पीरियड होता है वो 22 मंथ्स का होता है। जैसे आप देखते हो कि कोई हमारे अगर लेडी प्रेग्नेंट होती है तो 9 मंथ्स का होता है, बट ये एलिफेंट में 22 मंथ्स का होता है। और एलिफेंट जो है नॉर्मली काल्विंग के लिए जाते हैं जब से जब तक वो 40 ईयर्स तक होते हैं, ओनली 40 ईयर्स तक ओनली, यानी कि वो बच्चा पैदा कर सकती है जो फीमेल एलिफेंट है वो सिर्फ 40 साल तक, उसके बाद नहीं, ठीक है। और इन सारे स्टेट में आप देखोगे तो हाईएस्ट एलिफेंट पॉपुलेशन कहाँ है, तो केरल में। अब देखिए ऑप्शंस आप बहुत उटपटांग दिए हुए हैं। UPSC आपकी भी <laughs> इस तरीके के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपका हेल्प करती है। ये UPSC ज़रूर आपकी हेल्प करती है, आपको कहीं भी डिलेमा में नहीं डालती, क्योंकि देखिए इनके द्वारा साफ-साफ ऑप्शन के थ्रू ये बताया गया कि देखिए थोड़ा सतर्क हो जाइए क्योंकि चारों ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट नहीं है। चलिए बहुत अच्छी बात है। अब जो इनकरेक्ट है उसको ढूंढिए, और सबसे आसान तो यही है, मैं चीख चीख के कई बार आपको बताई हूँ कि एलिफेंट की सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन कहाँ है, केरल में नहीं है। एलिफेंट की सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन आपको कर्नाटक में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये आप जैसे ही फोर एलिमिनेट करोगे आपका काम बहुत आसान हो गया। आपके पास सोचो कितना ज़्यादा मौका है कि आपके पास तीन इसमें स्टेटमेंट है, आपको अगर एक स्टेटमेंट भी पता है तो ये क्वेश्चन आपका बन गया। सोचिए कितना ईजी आपके लिए कर दिया गया UPSC के द्वारा, आपको इतना हेल्प कर दिया जाता है। अब आप क्या चाहते हो, और यही चीज़ है, ठीक है। तो देखिए अब आप इन तीनों में कुछ तो आपको जानने का ज़रूरत होगा, कुछ तो पता होगा ना, इतने हाथी के बारे में कुछ तो पढ़े होंगे स्कूल से, तो वही बात है, कुछ आपका खुद का नॉलेज भी होगा। तो यहाँ पे देखिए आप ओनली जो लिखा है कि 40 साल तक ही सिर्फ यहाँ पे जो है वो बच्चा दे सकते हैं, तो यहाँ पे ये गलत है। थर्ड अगर आप एलिमिनेट करते हो तो फर्स्ट एंड सेकंड बिल्कुल करेक्ट है, तो ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि कुछ जैसे इंडियन बायोडाइवर्सिटी में सेलॉन फॉगमॉथ और coppersmith barbet and grey chined minivet है, वाइट थ्रोट रेड स्टार्ट है, तो ये सब क्या है? क्या ये बर्ड्स है, प्राइमेट्स है, रेप्टाइल्स है या फिर एम्फीबियंस है? इस तरीके की जब नाम आती है तो मैं भी आपको कहती हूँ कि एक दो बार गो थ्रू हो लीजिए ताकि दिमाग में ये फिट हो जाए ना कि हाँ ये है कौन, है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया इसमें आपका करेक्ट आंसर ए, ये बर्ड्स है सब, फाइन। तो चलिए जाओ, क्वेश्चन यहीं पे ख़त्म हो गए और <laughs> मैं सोची थी एक दो क्वेश्चन आप लोग के लिए भी छोड़ूँ, बट एक क्वेश्चन आप लोग से पूछी हूँ उसके बारे में ज़रूर बताइए। और उस क्वेश्चन में आपको ये भी बताना है ना, चलिए थोड़ा और टास्क देती हूँ आप लोगों को, थोड़ा सा सर्च कीजिए। अगर आप बोल रहे हो कि जो हमारे यहाँ इंडिया में पाया जाता है, ठीक है, जैसे एसेटिक लाइन पाया जाता है अगर आप बोलते हो, तो ये आपको बताना है कि डबल हम्प्ड कहाँ पाया जाता है, नेचुरली इसकी कहाँ पे जगह है, और वन हॉर्न राइनोसेरस ये कहाँ पे पाए जाते हैं। तो ये तीनों के बारे में आप जाके थोड़ा सर्च कीजिएगा कि नेचुरली ये कहाँ पाए जाते हैं और डिटेल आपको आंसर बतानी है कमेंट बॉक्स में। फाइन, आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा, थोड़ा ईजी भी लगा होगा कि हाँ बहुत बड़ा टफ चीज़ नहीं है, क्वेश्चन बहुत ख़राब तरीके से नहीं पूछा जाता है, बहुत ही अच्छा पूछ लिया जाता है, आपकी फेवर में रख के UPSC पूछती है, बस आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, ठीक है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं लेसन की तरफ।
तो स्टार्ट करते हैं हम लोग मैंग्रोव इकोसिस्टम के साथ। तो देखिए अभी कुछ गाइडलाइन लाया गया है, इसलिए हम लोग इसको स्टडी कर रहे हैं, और वो भी वेस्टर्न इंडियन ओशन के तरफ के यहाँ इसके लिए जो है वेस्टर्न इंडियन ओशन जो है उसके लिए यहाँ पे आपका गाइडलाइन लाया गया। तो देखिए इस तरीके से हमारी सदर्न पेनिनसुला है, जिसमें कि ये वेस्टर्न घाट है, ये ईस्टर्न घाट है। इंडियन ओशन आपको पूरा देखने को मिलेगा। तो ये वेस्टर्न इंडियन ओशन है, ये ईस्टर्न इंडियन ओशन है। हालांकि यहाँ पे बे ऑफ बंगाल है और यहाँ पे अरेबियन सी है, बट फिर भी ये जो वेस्टर्न इंडियन ओशन है इसके बारे में हम लोग बात करेंगे कि यहाँ पे जो Mangroves:UPSC पाए जाते हैं उसके लिए यहाँ पे कुछ न्यू गाइडलाइंस लाए गए हैं। तो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहती हूँ कि आपको Mangroves:UPSC के बारे में कुछ बेसिक पता होना चाहिए। Mangroves:UPSC होते क्या हैं? देखिए Mangroves:UPSC हम लोग उस तरीके के पौधे को कहते हैं ना जिसकी जड़ें जो है वो आ, अर्थ के नीचे तो रहती है, मिट्टी के अंदर तो रहती है, लेकिन वो बाहर भी रहती है और वो बहुत मोटे तने होते हैं, इतने मोटे तने होते हैं कि कोई भी तरीके का आप देखते हो कि जहाँ पे भी Mangroves:UPSC होते हैं it means कि वहाँ पे जो एरिया है वो कंजर्व एरिया है। वो Mangroves:UPSC जो अपने जड़ों से ना अपने आप को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट कर लेते हैं। वहाँ पे आप देखो जितने बड़े आपके जो है साइक्लोन आए, तूफान आए, वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर ही लेते हैं। तो इसलिए Mangroves:UPSC का सबसे बड़ा ये खासियत है। इस तरीके से देखिए इनकी रूट्स होती है, ये अंदर तो आपको देखने को मिलेगा लेकिन ऊपर भी रूट्स होते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा घने होते हैं और कुछ भी तरीके का पानी वानी अगर इसका लेवल भी बढ़ रहा है ना तो ये अपने अंदर जो है ये समा लेते हैं, ठीक है। तो Mangroves:UPSC को कहा जाता है कि हमारे इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए एक रक्षा कवच जैसा ये काम भी करते हैं। तो ये हो गया इसकी लेमन लैंग्वेज। लेकिन Mangroves:UPSC आपका डाइवर्स ग्रुप है जिसमें कि सॉल्ट टॉलरेंट प्लांट कम्युनिटी है और ये ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल आपका रीजन में देखने को मिलेगा, जो कि अगर यहाँ पे आप देखो तो 24 डिग्री नॉर्थ से लेकर 38 डिग्री साउथ में के बीच में आपको ये देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपका Mangroves:UPSC पाए जाते हैं ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में। फाइन, इसको कभी-कभी टाइडल फॉरेस्ट भी कहते हैं और इसको जो कैटेगरी है वो tropical wetland rain forest ecosystem के कैटेगरी में इसको इंक्लूड किया गया है। साथ ही अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे मॉर्फोलॉजिकल और साइकोलॉजिकल एवोल्यूशनरी एडेप्टेशन है, जिसमें कि कुछ लिमिटिंग फैक्टर्स है, जो कि यहाँ पे आप देखो कि कभी-कभी ऑक्सीजन की कमी, सैलिनिटी बहुत ज़्यादा होता है, टाइडल यहाँ पे डायर्नल टाइडल इंडंडेशन है और साथ ही साथ आप देखो कैसे होता है कि यहाँ पे संकन स्टोमेटा है और ब्रीदिंग रूट्स आपको देखने को मिलेगा, एरियल है। साथ ही यहाँ पे स्टिल्ट रूट्स है, बटरेसेस है, यानी कि इसकी एक अलग विशेषता है जो कि आप इस पौधे का आप देखो तो ये तो एक बहुत घना होता है। दूसरा है कि इसकी जड़ें बाहर होती है। तीसरा आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे हाई सैलिनिटी है, इस सॉइल में आपका हाई सैलिनिटी पाया जाता है। चौथी बात यह है कि यहाँ पे आपका जो है ना इसको टाइडल फॉरेस्ट भी कहते हैं, क्योंकि टाइड्स वगैरह से भी जो है ये खुद को सेव कर लेते हैं। तो बहुत बड़ी बात है कि ऐसे पौधे भी हमारे यहाँ और ऑल ओवर द वर्ल्ड में ये पाए जाते हैं। Mangroves:UPSC फॉर्मेशन का अगर हम लोग टाइप्स देखें इंडिया में कि किस किस तरीके का है, तो मेनली आप ईस्ट कोस्ट में देखोगे जो कि आपका वेस्ट बंगाल की तरफ आपको देखने को मिलेगा, तो ये डेल्टाइक Mangroves:UPSC है। डेल्टाई Mangroves:UPSC कहने का मतलब है कि डेल्टा यानी कि आप देखते हो कि गंगा रिवर जो है अपने साथ बहुत सारी चीज़ों को लेकर बहती है, यानी कि उसमें कंकड़ पत्थर होते हैं, मिट्टी होते हैं, बालू होते हैं, छोटे-छोटे यहाँ पे कुछ भी कर्ण होते हैं, तो वो एक साथ लेकर आती है और जब वो वेस्ट बंगाल के तट पे पहुँचती है ना तो वो वहीं पे सब कुछ छोड़कर और वापस चले जाती है, यानी कि वो बे ऑफ बंगाल में मिल जाते हैं गंगा। तो ये क्या हो गया, ये यहाँ पे आपका डेल्टा का क्रिएशन हो गया। तो डेल्टा जो यहाँ पे क्रिएशन हो गया और उसी में आपको मैंग्रोव पौधे देखने को मिलेंगे, तो इसको हम लोग डेल्टाइक Mangroves:English कहते हैं, जो कि ईस्ट कोस्ट में, मेनली वेस्ट बंगाल वाला रीजन में, ठीक है। दूसरा आपको देखो कि बैक वाटर एस्चुरीज टाइप यहाँ पे आपको वेस्टर्न कोस्ट में देखने को मिलेगा। तो वेस्ट कोस्ट में जो देखने को मिलता है ना वो एस्चुरी होता है। एस्चुरी कहने का मतलब है कि वैसा जगह जहाँ पे जो रिवर है वो आकर मिलती है बड़े ओशन के साथ या फिर बड़े सी के साथ। जैसे अगर आप यहाँ पे देखो, एक सेकेंड, ये हमारा ईस्टर्न है, यहाँ पे आपको बे-, अ, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा Mangroves:English जो कि सुंदरबन एरिया है, और ये है वेस्ट बंगाल। साथ ही आप देखो कि ये वेस्ट कोस्ट है, तो वेस्ट कोस्ट में आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे नर्मदा, ताप्ती ये रिवर आते हैं और ये रिवर जब यहाँ पे अरेबियन सी से आकर मिलते हैं तो ये वाले रीजन जो होता है ना इसको हम लोग एस्चुरी कहते हैं, और यहीं पे आपको मैंग्रोव भी देखने को मिलते हैं, तो इसको हम लोग बैक वाटर एस्चुरी मैंग्रोव कहते हैं। थर्ड है इंसुलर टाइप जो कि अंडमान निकोबार वाले आइलैंड में देखने को मिलता है। तो बेसिकली ये तीन तरीके के जो है Mangroves:English हमारे पूरे इंडिया में पाए जाते हैं। इंपॉर्टेंस अगर हम लोग देखें कि Mangroves:English के बारे में हम लोग इतना क्यों पढ़ते हैं, क्या इसकी विशेषता है, तो सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे आप देखो कि ये एक नर्सरी ग्राउंड है, यानी कि हमारे कमर्शियल फिशिंग और कसकास, अ, यहाँ पे क्रस्टेशियंस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी कि फिशिंग वगैरह जो है इस रीजन में बहुत अच्छी होती है। एस्चुरी में तो आपको पता है कि फिशिंग वाली एरिया ही होती है, तो बहुत ही बेहतरीन होता है। साथ ही यहाँ पे क्रैब्स वगैरह और जितने भी स्पीसीज है जो सी फूड के लिए काफ़ी हेल्प होता है, तो वो भी एरिया, वो भी इस जगह पे मिलते हैं। साथ ही कोस्ट लाइन को ये प्रोटेक्ट करते हैं। आप देखते हो कि अभी क्या है, टॉटे आ रहा है, उसके बाद यश आ रहा है, तो टॉटे ने कितना तबाही मचा रखा है, वो भी, अ, वो भी आपका महाराष्ट्र वाले रीजन में। यही अगर आप देखते हो कि ज़्यादा से ज़्यादा साइक्लोन जो है बे ऑफ बंगाल वाले रीजन में फॉर्म होता है, जो कि वेस्ट बंगाल उड़ीसा वाले रीजन में ये बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पे तेज़ हवा के साथ यहाँ पे आपका जो है क्षति करता है। बट जो ये मैंग्रोव है ना, अपने जड़ों के कारण जो है ये बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट कर लेते हैं, चाहे साइक्लोन आए, सुनामी आए, ये जो डिजास्टर को ना ये कम कर देते हैं, क्योंकि इनके अंदर ये क्षमता है। थर्ड है कि सॉइल इरोजन को प्रिवेंट करते हैं। अब इस तरीके का क्या है कि सॉइल इरोजन कहने का मतलब है कि पानी कोई भी एजेंट हो, चाहे पानी हो, चाहे हवा हो, चाहे, अ, किसी भी तरीके से, ये जो मिट्टी है ना ये उड़ के या फिर आपका धुल के कहीं और चले जाए, एक जगह से दूसरी जगह डिस्प्लेस हो जाए। तो मैंग्रोव की जो जड़ें हैं ना इस तरीके की बहुत भयानक जड़ें होती है जो कि इसको पकड़ के रखती है अपने साथ, तो सॉइल इरोजन भी नहीं होने देते हैं। साथ ही साथ जो न्यूट्रिएंट साइकिल है वो यहाँ पे रेगुलेट होता है और सपोर्ट भी होता है। जो भी न्यूट्रिएंट की ज़रूरत होती है एक पौधे को, वो इस पौधे के थ्रू जो है काफ़ी ज़्यादा ये आपका सपोर्ट भी करता है। साथ ही अगर आप देखो तो मैंग्रोव की जो लकड़ियाँ होना है उसको फ्यूल के जैसा यूज़ करते हैं, कंस्ट्रक्शन वर्क में यूज़ किया जाता है, फिश को ट्रैप करने के लिए यूज़ किया जाता है। और अगर हम लोग Mangroves:English की बात करें, ट्रेडिशनल मेडिसिन में भी यूज़ होता है, यानी कि Mangroves:English के पौधे में आपको देखने को मिलेगा कि जो मलेरिया जैसी बीमारी होती है, डायरिया हो गया या फिर कोई सांप बिच्छू ये आपको काट लेता है, तो उसमें भी जो है ये काफ़ी कारगर हेल्प होते हैं। स्टोर देखते यानी कि ये इतने घने होते हैं, इतना ज़्यादा ग्रीनरी होता है ये आपका Mangroves:English में कि इससे कार्बन डाइऑक्साइड को भी स्टोर किया जा सकता है। कार्बन डाइऑक्साइड जो कि आज के डेट में आप देख रहे हो कि एटमॉस्फेयर में बहुत ज़्यादा इसकी कॉन्सेंट्रेशन बढ़ गई है। तो हमें ज़रूरत है कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाएं। और मैंग्रोव फॉरेस्ट क्या करते हैं ना कि इतनी हरियाली होती है कि ये जो है सारे कार्बन डाइऑक्साइड को, मोस्टली कार्बन डाइऑक्साइड को एटमॉस्फेयर से ट्रैप कर लेते हैं। तो काफ़ी बेहतर है। आप देख सकते हो कि इसकी इंपॉर्टेंस कितनी ज़्यादा है। की ड्राइवर्स अगर हम लोग देखें कि Mangroves:UPSC आज के डेट में लॉस हो रहा है, तो लॉस इसलिए हो रहा है सबसे ज़्यादा कि एक्सट्रीम वेदर इवेंट देखने को मिल रही है। गर्म हो रही है तो गर्मी हो रही है, बारिश हो रही है तो बारिश ही हो रही है, ठंड हो रही है तो मत ही पूछिए। तो ये एक्सट्रीम जो वेदर इवेंट है, साथ ही ऑयल पाल्म कल्टीवेशन हो रहा है, राइस कल्टीवेशन हो रहा है, जिसके कारण जो है ये Mangroves:UPSC की जो एरिया है वो उसको कम किया जा रहा है। शोर लाइन इरोजन हो रहा है, धीरे धीरे जो ये शोर लाइन है ना, जो ये एरिया होता है जो जहाँ पर ज़मीन ख़त्म होता है, पानी यहाँ पर स्टार्ट होता है, तो वो उस एरिया में आपको देखने को मिलेगा कि शोर लाइन इरोजन हो रहा है। यूट्रोफिकेशन यहाँ पे आपका कोस्टल डेवलपमेंट हो रहा है, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा आप देखो तो यूट्रोफिकेशन कहने का मतलब है कि जो न्यूट्रिएंट की ज़्यादा मात्रा बढ़ जाती है जब पानी में, तो ये जो न्यूट्रोफिकेशन यूट्रोफिकेशन जो कोस्टल डेवलपमेंट हो रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा न्यूट्रिएंट की डेवलपमेंट हो रही है, तो इससे कहीं ना कहीं मैंग्रोव का जो है हानि हो रही है। तो ये सारे यहाँ पे जो है डिटेल पॉइंट्स हो गए जो बेसिक है, आपको पता होना चाहिए। अब मेनली हम लोग गाइडलाइन की तरफ बढ़ते हैं कि गाइडलाइन क्यों लाया गया, किसके बेसिस पे लाया गया। तो देखिए नायरोबी कन्वेंशन है जो कि यहाँ पे यूएनईपी नायरोबी कन्वेंशन को सपोर्ट करते हैं, और वो भी Western Indian Ocean Marine Science Association से और Western Indian Ocean mangrove network है। तो मैंग्रोव स्टेटस क्या है, हमारे भारत में कितने पाए जाते हैं। अगर आप टोटल ज्योग्राफिकल एरिया के कंपैरिजन में देखो तो 0.15% जो है हमारे कंट्री में सिर्फ Mangroves:UPSC है, ओनली 0.15%, ओके। इसके अलावा आप देखो तो वेस्ट बंगाल में सबसे ज़्यादा है। इंडिया के अगर मैंग्रोव कवर आप देखो तो वेस्ट बंगाल में सबसे ज़्यादा है, सेकंड नंबर पे गुजरात वाला रीजन आता है एंड थर्ड में अंडमान एंड निकोबार वाला रीजन आता है। सुंदरबन जो मैंग्रोव है वेस्ट बंगाल का, वो वर्ल्ड का सबसे बड़ा है। अब ये चीज़ सोचिए कि हमारे पास ठीक है 0.15% ही मैंग्रोव है, लेकिन दुनिया का सबसे बड़ा मैंग्रोव फॉरेस्ट भी तो हमारे यहाँ है, तो इसलिए खुश होनी चाहिए, है कि नहीं। गोदावरी कृष्णा मैंग्रोव की बात करूँ, ये आप देखो कि भरतांग आइलैंड मैंग्रोव है अंडमान एंड निकोबार में, साथ ही पिचवरम मैंग्रोव है तमिलनाडु में। ये कुछ इंपॉर्टेंट आपको जगह देखने को मिलेगा जहाँ पे मैंग्रोव साइट्स है। 2019 के हिसाब से बताया जा रहा है कि कहाँ कहाँ पे कितने मैंग्रोव पाए गए हैं। तो सबसे ज़्यादा आप देखो तो वेस्ट बंगाल में है जो कि 42% तक का है, उसके बाद गुजरात में देखने को मिलता है एंड then हमें अंडमान एंड निकोबार में 12% देखने को मिलता है। उसके बाद अगर हम लोग देखें तो आंध्र प्रदेश में भी है, यहाँ पे 8.12% एंड then यहाँ पे आपका महाराष्ट्र है, फिर उड़ीसा है 5%, फिर उसके बाद अगर हम लोग देखें तो बाकी सब में थोड़ा थोड़ा पुदुचेरी में, दमन एंड दीव में, तमिलनाडु में, केरल में, या आपको कर्नाटक में थोड़े थोड़े आपको Mangroves:UPSC देखने को मिलेंगे। मेनली आप देखो कि इंडिया में 40% जो मैंग्रोव एरिया है ना वो हमारे लास्ट सेंचुरी में यानी कि 100 ईयर्स में ये हमारा लॉस हो चुका है, क्योंकि आप जानते हो कि हमारे यहाँ एग्रीकल्चर खेती तो भाई साहब बहुत होती है, एक्वाकल्चर है यानी कि जो मत्स्य पालन है, फिशरीज उसमें आपका इंक्लूड हो जाता है, और पानी से रिलेटेड ओशन में जितने भी फिश आपके स्पीसीज़ हैं उन सब का यहाँ पे जो है इसके कल्चर के कारण टूरिज्म बहुत बढ़ते जा रहा है, साथ ही अर्बन डेवलपमेंट हो रहा है और इवन ओवर एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है हमारे देश में, जिसके कारण Mangroves:UPSC की जो एरिया है वो धीरे धीरे ख़त्म होती जा रही है। लेकिन फिर भी हमारे राज्य सरकार और भारत सरकार जो है बहुत ज़्यादा यहाँ पे काम करते हैं, जिसके थ्रू हमारी जो देश की ब्यूटी है और हमारा बायोडाइवर्सिटी है उसको कंजर्व करने के लिए। तो इंडिया के द्वारा आप देखो national strategy and action plan लाया गया, जिसमें कि जो हमारे कोस्टल इकोसिस्टम है और जो मैंग्रोव है उसको सस्टेनेबल तरीके से डेवलप किया जा सके। साथ ही हमारे यहाँ बाकायदा इन्वायरमेंटल जो प्रोटेक्शन एक्ट है 1986 का, उसके तहत आपको कोस्टल रेगुलेशन जोन देखने को मिलेंगे, जिसमें काफ़ी तरीके से ये बताया गया है कि जो कोस्टल कोस्टल वाला एरिया है, क्योंकि आप ये मैप देखो और यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये वेस्टर्न इंडिया है, ये हमारा ईस्टर्न इंडिया है, तो ये पूरा कोस्ट वाला रीजन है। कोस्ट कहने का मतलब है कि चारों यहाँ पे आपका पानी से घिरा हुआ है, ठीक है, ये लैंड है और वाटर से घिरा हुआ है, तो इस एरिया को जो है किसी तरीके से हमें कंजर्व करना है, इसको बेटर तरीके से रेगुलेट करने के लिए रेगुलेशन जोन नोटिफिकेशन लाया गया था, जिसमें ये कहा गया था कि सारे जो कोस्टल है वो 500 तक की जो स्ट्रेच है ना वो यहाँ पे बहुत एसेंशियली है, उसे हमें सस्टेनेबल तरीके से मैनेज करना है और कंजर्व भी करना है। Ministry of environment forest and climate change की तरफ से देखें तो वो यहाँ पे जो फार्मिंग है ना, श्रिम्प फार्मिंग है, उसके एक्सपेंशन पर रेस्ट्रिक्शन लगा दी है। यानी कि एक तरीके का आपको श्रिम्प फार्मिंग देखने को मिलेगा, खेती है जिसको कि और नहीं बढ़ाना है। इसमें क्या है ना कि एरिया आपका बढ़ते जाता है या फिर किसान अपने एरिया को बढ़ाते जाते हैं, तो ये काम नहीं करना है, जितना एरिया है उसी में आप यहाँ पे अपना फॉरेस्ट फार्मिंग कीजिए। मैंग्रोव फॉर फ्यूचर अगर देखें तो ये भी एक इनिशिएटिव लाया गया था आईयूसीएन के द्वारा, ठीक है, और जिसमें कि यहाँ पे जो कोस्टल इकोसिस्टम है उसको कंजर्व करने के लिए। अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे भारत में कि मैंग्रोव डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ है, तो इससे एक ज़्यादा अंदाज़ा हो पाएगा कि मैप के थ्रू आप देखिए। गुजरात में जो मेनली आपको देखने को मिलेगा ये कच्छ वाला रीजन है और गल्फ ऑफ खंबत है। मुंबई में आपको यहाँ देखने को मिलेगा, रत्नागिरी में भी है, गोवा में भी मैंग्रोव है, कारवार है यहाँ पे कर्नाटक वाले रीजन में, एंड then यहाँ पे तमिलनाडु में आप देख सकते हो मुथुपेट है, फिर पिचवरम है, ये आपका ये रीजन है। Then यहाँ पे कृष्णा गोदावरी, यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगा कि मैंग्रोव है। एंड then यहाँ पे सुंदरबन है, भितरकनिका है, महानदी है, देवी माउथ है, और यहाँ पे आपका अंडमान एंड निकोबार वाले एरिया में भी देखने को मिलेगा। तो इतना आप लोगों को ध्यान रखना है Mangroves:UPSC की जो कहाँ कहाँ डिस्ट्रीब्यूशन है, प्रॉपर आपको मैप के थ्रू पता होना चाहिए। नेक्स्ट अगर देखें तो मैजिकल Mangroves:UPSC और ज्वाइन द मूवमेंट, एक्चुअली ये नेशन वाइड कैंपेन चलाया गया था जो कि रिसेंटली लॉन्च किया गया कि किस तरीके से हम लोग को Mangroves:UPSC की कंजर्वेशन करनी है। आंध्र प्रदेश में अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है इस राज्य के, तो उनके द्वारा इको डेवलपमेंट कमेटी और वन संरक्षण समिति बनाया गया है, जो कि एक बेटर तरीके से वो यहाँ पे मैंग्रोव एरिया को कंजर्व कर सके। महाराष्ट्र के द्वारा भी आप देखो ये पहली कोस्टल स्टेट है जिनके द्वारा स्टेट मैंग्रोव ट्री स्पीसीज का नाम जो है ना वो यहाँ पे सोनेडिटिया अल्बा यानी कि मैंग्रोव एप्पल रखा गया है और एक तरीके का सिंबल दिया गया है कि कैसे ये अपने Mangroves:UPSC को कंजर्व करेंगे। तो नेशनल जो हमारे भारत सरकार है और जो राज्य सरकार है उनके द्वारा जो भी स्टेप्स लिए जा रहे हैं उसको आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है।
अब यहाँ पे नायरोबी कन्वेंशन है क्या, इसके बारे में डिटेल आप लोग देखिए, ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। ये पार्टनरशिप है जिसमें कि आप देखो कि वर्ल्ड लेवल पे जितनी भी देश है उनके सरकार, सिविल सोसाइटी और प्राइवेट सेक्टर्स एक साथ मिलकर काम करते हैं और उनके द्वारा यही इसी चीज़ पे प्लान किया जाता है कि कैसे जो यहाँ पे आने वाले दिनों में हम लोग Mangroves:Area को ज़्यादा से ज़्यादा कंजर्व कर पाएंगे। तो 1996 में आया और ये जो आपका नायरोबी कन्वेंशन है ये यूएनईपी का यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का जो रीजनल सी प्रोग्राम है उसका ये पार्ट है। इस कन्वेंशन में आप देखो तो रीजनल लेवल फ्रेमवर्क यहाँ पे रखा गया, यानी कि हर एक देश में आप देखो जो Mangroves:Area है तो उसकी जो कमी होने की जो कारण है, मैंग्रोव लॉस का जो कारण है ना, वो आपको अलग-अलग रीज़न देखने को मिलेगा। तो जिस भी हिसाब से किसी भी देश में आपका जो कारण है ना उसको उस तरीके से टैकल करना है। तो ये रीजनल लीगल फ्रेमवर्क है कि कानूनी तौर पर आपको एक कानून बनाना है और अपने यहाँ जो है सारे देशों को ये कहा गया कि आप अपने यहाँ पे अपने तरीके से Mangroves:Area को कंजर्व कीजिएगा। साथ ही आप देखो बहुत सारे इमर्जिंग इश्यूज़ भी देखने को मिलता है, जैसे कॉप है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी है, उनके द्वारा एक्सपर्ट ग्रुप को इस्टेब्लिश किया गया, टास्क फोर्स को इस्टेब्लिश किया गया, जैसे कि मैंग्रोव नेटवर्क है, कोरल रीफ टास्क फोर्स है, मैरीन यहाँ पे आपका टर्टल टास्क फोर्स है। तो ये सब आपको देखने को मिलेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात, इतनी तो हम लोग राम कहानी इसके बारे में पढ़ लिए, लेकिन क्या हम लोग इसके मेंबर हैं, इसके पार्ट हैं इस कन्वेंशन के? तो नहीं, इंडिया ये नायरोबी कन्वेंशन का पार्ट नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोग अपने ही लेवल पे अपने Mangroves:Area को कंजर्व करते हैं, ठीक है। ग्लोबल इनिशिएटिव भी देख लेते हैं कि देश विदेश में क्या चल रहा है। तो देखिए Mangroves:Area को बायोस्फीयर रिजर्व्स में इंक्लूड किया गया, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में इंक्लूड किया गया है बहुत सारे, हमारा सुंदरबन भी है, यूनेस्को ग्लोबल जियो पार्क है। तो अगर यहाँ पे अगर कोई भी कंट्री के सरकार इसको नहीं कंजर्व कर पा रहे तो कोई बात नहीं, ग्लोबल ये अथॉरिटी है जो कि इस तरीके का कंजर्वेशन प्रोग्राम चला रहे हैं। साथ ही यहाँ पे क्या है कि इंटरनेशनल ब्लू कार्बन इनिशिएटिव है, जिसमें क्या है कि जितनी भी यहाँ पे क्लाइमेट चेंज हो रही है उसको मिटिगेट करना है और मेनली फोकस करना है यहाँ पे कोऑर्डिनेशन, ग्लोबल पार्ट प्रोग्राम होना चाहिए, जिससे कि जो कोस्टल और जो मैरीन इकोसिस्टम है उसको कंजर्व और रिस्टोर कर सकें। साथ ही ग्लोबल मैंग्रोव वॉच लाया गया जो कि एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है और रिमोट सेंसिंग यहाँ पे डेटा प्रोवाइड किया जाएगा, टूल्स प्रोवाइड किया जाएगा, जिसके थ्रू मैंग्रोव को कैसे मॉनिटर करना है और क्या-क्या चेंजेस यहाँ पे आया है एरिया को लेकर मैंग्रोव का, वो सारी रियल टाइम इन्फॉर्मेशन जो है आपको इस प्लेटफॉर्म में देखने को मिलेगा। तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जिसमें कि आप देखो कि हर एक देश जो है ये, अ, जो भी उनको अगर पता करना है कि किस एरिया में कितना मैंग्रोव कवर है तो वो यहाँ पे इस तरीके से रियल टाइम इन्फॉर्मेशन मिलेगा, यानी कि आज की जो यहाँ पे अपडेशन होगी उसी के बारे में इनको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छी आर्टिकल है। This is all about the Mangroves:Area. I hope कि आपको समझ में आया होगा कि Mangroves:Area के बारे में हम लोग क्या स्टडी कर रहे हैं, कहाँ पे किस किस राज्य में कितना कंट्रीब्यूशन है और राज्य सरकार और नेशनल गवर्नमेंट जो है वो हमारे क्या-क्या काम कर रहे हैं, ठीक है। इसी के साथ नेक्स्ट आते हैं हम लोग पीटलैंड। तो पीटलैंड होता क्या है, देखिए as per the recent study बताया गया कि पीटलैंड में बहुत ही ज़्यादा रिच बायोडाइवर्सिटी है, जिसमें कि आप देखो कि वर्टिब्रेट इनवर्टिब्रेट वैक्टर्स है, कैरियर ऑफ डिजीजेस देखने को मिलेगा। वर्टिब्रेट इनवर्टिब्रेट यानी कि कुछ स्पीसीज ऐसे होते हैं जिसमें कि रीढ़ की हड्डियाँ होती है और कुछ स्पीसीज ऐसे होते हैं जिसमें बोन नहीं होते, रीढ़ की हड्डियाँ नहीं होती है। तो ये सब किस में आते हैं, वर्टिब्रेट और इनवर्टिब्रेट में।
ठीक है, लेकिन आप ये समझिए कि पीटलैंड होते क्या है। एक्चुअली ये हेट्रोजेनस मिक्सचर है, यानी कि यहाँ पे आपका जो है अनकॉमन मिक्सचर देखने को मिलेगा प्लांट मटेरियल का, जो कि वाटर सेचुरेटेड एरिया में है और सिर्फ ये पार्शली डिकम्पोज्ड है, क्योंकि इस एरिया में आपको जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन देखने को नहीं मिलेगा। पीटलैंड जो है हमारे ग्लोबल लैंड एरिया का सिर्फ थ्री परसेंट ये कवर करता है और लार्जर ये नेचुरल टेरिटोरियल कार्बन स्टोर है, यानी कि एक ऐसा लैंड है जो कि आप देखो कि यहाँ पे आ, ये एक ज़मीन वाला एरिया है जहाँ पे आपका कार्बन को स्टोर किया जा पा रहा है। और ये मेनली आपका पर्माफ्रॉस्ट जो रीजन होता है, यानी कि पोल्स में हाई एल्टीट्यूड में, वहाँ पे आपको पीटलैंड देखने को मिलेगा। पर्माफ्रॉस्ट वाला रीजन कहने का मतलब है कि वैसा रीजन जहाँ पे आपका दो साल तक लगातार जो है वो बहुत ज़्यादा माइनस में वहाँ पे टेम्परेचर रहा है, माइनस समथिंग डिग्री सेल्सियस, और वहाँ की जो आ, इतना माइनस डिग्री सेल्सियस में रहा है कि वहाँ पे सारे रीजन जो है बर्फ़ के अंदर ढक गए हैं, यानी कि जमे हुए हैं, तो वैसे रीजन को हम लोग परमाफ्रॉस्ट रीजन कहते हैं। और ये आपको मेनली पोल्स में ही देखने को मिलेगा, south poles, north pole and high altitude में ही देखने को मिलता है। साथ ही कोरल जो कोस्टल एरिया है वहाँ पे देखने को मिलेगा, चाहे वो टाइगा फॉरेस्ट में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये कहाँ पीटलैंड पाया जाता है, इसकी लोकेशन भी आप देख लिया। पीटलैंड इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? इंपॉर्टेंट है तभी तो हम लोग पढ़ रहे हैं, लेकिन क्यों इंपॉर्टेंट है ये समझिए। ये नेचुरल फायर ब्रेक है, यानी कि जो आप फॉरेस्ट में देखते हो ना कि जंगलों में आग लग जाता है, तो ये आपका जो है ना नेचुरल तरीके से ये आग को बुझाने का काम करता है, फायर में ब्रेक लगाने का काम करता है। यानी कि ये कंडीशन ऑफ डिहाइड्रेशन हो जाती है, उनके डेंस जो कार्बन स्टोर है वो एक्सपोज होता है, जिससे कि आपका डिकम्पोजिशन होता है, जो कि ये कन्वर्ट हो जाता है फायर ब्रेक से फायर प्रोपेगेटर्स। तो आज के डेट में आप देख रहे हो जंगलों में बहुत आग लग रहा है, लेकिन जहाँ पे भी पीटलैंड है ना तो ये काम करते हैं आग नहीं लगने के लिए। क्रिटिकल है, यानी कि ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी देखने को मिलेगा जो कि इसको प्रिजर्व किया जाता है। यहाँ से आपको सेफ पीने की पानी मिलेगी, फूड रिस्क यहाँ पे कम हो जाएगा, काफ़ी क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है उसको हम लोग एड्रेस कर पाएंगे। जस्ट because क्योंकि आप देखो कि अभी हमने Mangroves:Mangroves देखा तो मैंग्रोव भी क्या कर रहे हैं, कार्बन जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसको मिटिगेट करने का काम कर रहे हैं, क्योंकि मैंग्रोव में भी क्या है कि ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड जो एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है उसको वो ट्रैप कर सकते हैं, सिंक कर सकते हैं। तो जब हमारे एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड होगा ही नहीं तो फिर ये गर्मी कैसी होगी, ये क्लाइमेट चेंज वाली प्रॉब्लम अपने आप खत्म होने लगेगा, ठीक है। तो वही चीज़ पीटलैंड में भी है कि इसको कार्बन स्टोरेज माना जाता है, तो जितना ज़्यादा कार्बन स्टोर होगा उतना ज़्यादा इन्वायरमेंट अच्छी होगी, कूल होगी, और इस तरीके से क्लाइमेट चेंज से मिटिगेट करने में ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो पाएंगे। लार्जर यहाँ पे नेचुरल आपको टेरेस्ट्रियल कार्बन स्टोर देखने को मिलेगा। डैमेज जो पीटलैंड है ना वो मेजर सोर्सेज है यहाँ पे ग्रीन हाउस गैसेस इमिशन का, यानी कि वैसे पीटलैंड वैसे धरती जहाँ पे आपका डैमेज हो चुका है तो उससे ग्रीन हाउस गैसेस बहुत ज़्यादा इमिट होते हैं, और ऑलमोस्ट आप देखो सिक्स परसेंट जो है ग्लोबल एंथ्रोपोजेनिक जो कार्बन डाइऑक्साइड इमिशन है वो यहीं से देखने को मिलता है। तो ये सब जो है प्रॉब्लम है। अब आप देख सकते हो कि ग्लोबल लेवल पर कहाँ कहाँ पीटलैंड आपको देखने को मिलेगा। नो लोकेशन ऑफ पीटलैंड, जहाँ पे भी आपको ग्रीन देखने को मिल रहा है ना, these all are peatland area. Mainly आपको पोल साइड में ही देखने को मिलेगा, तो ये बर्फ वाले एरिया में आप देख सकते हो। साथ ही थोड़ा बहुत आपको मिडल में भी देखने को मिलेगा, ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल वाले रीजन में। तो ठीक है, ये आप देखो तो हमारे सारे कॉन्टिनेंट में मेनली ये पाए जाते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट, आप समझिए कि मैरीन प्रोटेक्टेड एरिया होता क्या है। अगर हम लोग रिसेंट इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग देखें तो मैरीन प्रोटेक्टेड एरिया यानी कि जहाँ पे भी मैरीन स्पीसीज रहते हैं, पानी में रहने वाले जानवरों को उसको हम लोग मैरीन कहते हैं। तो मैरीन प्रोटेक्शन एरिया है यानी कि वो पानी में रह रहे हैं तो उनको भी हम लोग को प्रोटेक्ट करना है। और हमारा जो यूनाइटेड नेशन का सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, टोटल सेवनटीन गोल है और उसमें से जो फोर्टीन गोल है, थर्टीन गोल क्या है, क्लाइमेट चेंज को रोकना जो कि अभी हम लोग देख रहे हैं। और फोर्टीन फोर्टीन गोल क्या है, लाइफ बिलो वाटर, यानी कि पानी के नीचे जो ज़िंदगी है उसको भी हम लोग को सस्टेनेबल तरीके से डेवलप करना है। और गोल फिफ्टीन क्या है, लाइफ अबव वाटर, ज़मीन के ऊपर जितनी भी हम जैसे जी रहे हैं तो हमारी भी यहाँ पे और जीव जंतु जितने भी हैं उनको यहाँ पे प्रोटेक्ट करना, ठीक है। तो मैरीन यहाँ पे प्रोटेक्टेड एरिया है जिसमें कि आप देखो कि सिर्फ सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट जो ओशन का है हमारे ग्लोब में, उसी में आप देखो कि मैरीन प्रोटेक्टेड एरिया यहाँ पे आपका रखा गया है। मैरीन प्रोटेक्टेड एरिया यानी कि वो जगह है पूरे ओशन में जहाँ पे ह्यूमन एक्टिविटीज़ को रोका गया है। हम लोग जो है ह्यूमन एक्टिविटीज़ को रोकेंगे तभी हमारे जो जीव जंतु जितने भी पानी के नीचे रह रहे हैं वो सेफ रह पाएंगे। अगर हम लोग कहीं पे भी ओशन में जाते हैं, हम लोग को मछलियाँ दिख जाती है तो हम लोग कूद के पकड़ लेते हैं। <laughs> जनरली हम लोग नहीं, बट ये आप लोग देखो कि हम लोग को अगर छोड़ दिया जाए तो सी फूड जितने भी आ, पानी में रहने वाले जानवर हैं, पशु पक्षियाँ हैं, उनको हम लोग क्या करते हैं, पकड़ के खा लेते हैं सी फूड के नाम पे। क्रैब्स हो गए, बहुत सारे हो गए, ऑक्टोपस वगैरह खाया जाता है कि नहीं। तो ह्यूमन को, ह्यूमन पॉपुलेशन की जो मीन्स वहाँ पे एक्टिविटीज़ है उसको अगर रोक दिया जाना तो ये सब ऐसे ही फ्लरिश होंगे, जिएंगे आराम से, जो है इनकी पॉपुलेशन बढ़ेगी। तो सबसे बड़ी बात है कि मरीन प्रोटेक्ट अगर प्रोटेक्शन मरीन प्रोटेक्टेड एरिया को अगर प्रोटेक्ट करना है तो यहाँ पे ह्यूमन एक्टिविटीज़ को कम करना होगा। और ये सारे ऐसे प्लेसेस हैं जहाँ पे स्पेशल प्रोटेक्शन दिया जाएगा, जो नेचुरल या फिर हिस्टोरिक मेरीन यहाँ पे रिसोर्सेज हैं बाय लोकल, स्टेट, टेरेस्ट्रियल, ये सारी जगहों से जो है सारे लोगों के द्वारा इनको स्पेशल हेल्प मिलेगा। करेंटली आप देखो तो वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट यहाँ पे मैरीन प्रोटेक्टेड एरिया है वो रॉस सी रीजन में है, जो कि आपको कर्नाटक में देखने को मिलेगा। तो ये भी ध्यान रखिएगा कि सबसे ज़्यादा मैरीन प्रोटेक्टेड एरिया कहाँ है, तो अंटार्कटिक के यहाँ पे रॉस सी में है। अगर हम लोग मोस्ट ऑफ द जो मरीन प्रोटेक्टेड एरिया है वो देखें तो नेचुरल वाटर में है और ये काफ़ी इजी है इसको इम्प्लीमेंट करना और प्रोटेक्ट करने के लिए भी काफ़ी यहाँ पे मैनेज किया जा रहा है। इस साथ ही आप लोग देखो कि बहुत सारे जो रिमोट एरिया है हाई सीज़ में ओनली 1.18% जो मैरीन इकोसिस्टम है उसको ही प्रोटेक्ट किया जा रहा है। तो कितनी कम मात्रा में जो है हम लोग मैरीन मैरीन एरिया को प्रोटेक्ट करें। 66% अगर वर्ल्ड की ओशन आप देखो तो हाई सी में आती है और वो भी हमारे नेशनल जुरिस्डिक्शन के बाहर है हमारे देश के। लेकिन आप देखो कि यहाँ पे वाटर में जित रहने वाले जितने जीव जंतु हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए हमारे यहाँ बाकायदा कानून भी है पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड में। वो 1982 के तहत यूनाइटेड नेशन का कन्वेंशन था, वो भी किसके ऊपर, तो लॉ ऑफ द सी के ऊपर। तो इसके तहत ही हम लोग मैरीन प्रोटेक्शन एरिया भी देखते हैं और उसको प्रोटेक्ट भी करते हैं, ठीक है। तो हल्का फुल्का आइडिया रखिएगा, जो डेटा वगैरह है उसको ध्यान रखिएगा।
अब यहाँ पे पढ़ते हैं ब्लू फ्लैग। तो blue flag certification I think हम लोग दो तीन साल से तो पढ़ ही रहे हैं, क्योंकि जो चंद्रभागा बीच था उड़ीसा का, उसको ये ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन दिया गया था। उसके बाद बहुत सारे एट और ऐसे बीचेस हैं हमारे देश के जिनको यहाँ पे ऐड किया गया है ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन में। फाइन। तो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन देने का मतलब क्या होता है कि वो बीचेस जो है बहुत ही सस्टेनेबल डेवलपमेंट डेवलप सस्टेनेबल तरीके से डेवलप किया गया है, वहाँ पे किसी भी तरीके की गंदगी नहीं है, आप आराम से जा सकते हो और एकदम नेचुरल ब्यूटी का आनंद ले सकते हो। तो अभी रिसेंटली कासारगोड और जो पादुबिद्री बीच है कर्नाटक में, उसको यहाँ पे ब्लू फ्लैग टैग दिया गया है। और ये ब्लू फ्लैग टैग देते कौन है? तो ये डेनमार्क की एक एजेंसी है जिसका नाम है फाउंडेशन फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन, ठीक है, एफ ई ई है, फी है यहाँ पे डेनमार्क का। तो उनके द्वारा ये बताया जाता है कि अच्छा कोई बीच यहाँ पे ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन के अंदर आ रहा है कि नहीं। तो ये जो दोनों बीचें हैं, कासारगोड बीच और जो पादुबिद्री बीच है कर्नाटक का, वो यहाँ पे आप देखो ये एट नंबर पे आ रहे हैं जिसको अब तक यहाँ पे मिला है। तो यहाँ पे देखिए इस बीच में क्या है कि ग्रे वाटर ट्रीटमेंट प्लांट यहाँ पे लगाया गया, बहुत ही अच्छे तरीके से जो सॉलिड कचरे होते हैं उसको मैनेज किया जाता है और जो फ्रेंडली इक्विपमेंट है उसको डिसेबल किया गया है। क्लीन ड्रिंकिंग वाटर आपको मिलेगा, बाथिंग फैसिलिटी मिलेगी और साथ ही साथ आपको टॉयलेट का भी बहुत अच्छा सुविधा मिलेगा। सोलर पावर प्लांट यहाँ पे लगाए जा रहे हैं, सोलर लाइटनिंग आपको देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से आप समझ सकते हो कि किस किस कैसे कैसे यहाँ पे आपको फैसिलिटी दी गई है। तो इस तरीके से इसको ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन का दर्जा दिया गया है। अब ये आठों आप लोग बीच देख सकते हो कि हमारे देश में, और मेनली आप ये समझ लो कि ऑप्शन आपका चार दिया जाएगा और ऑप्शन आप देखो कि अगर वैसे भी ऑप्शन रहेंगे जैसे आपका महाराष्ट्र हुआ, राजस्थान हुआ, दूसरा आपका दे दिया जाएगा, ठीक है, पहला आपका महाराष्ट्र होगा, दूसरा राजस्थान होगा, तीसरा मान लीजिए यूपी दे दिया जाएगा और फोर्थ यहाँ पे कर्नाटक हो जाएगा। तो आप समझ सकते हो कि बीच का बात किया जा रहा है तो यानी कि या तो वेस्टर्न घाट में होंगे या तो ईस्टर्न कोस्ट में होंगे। तो यहाँ पे दो ऑप्शन आपका चला जाएगा, जैसे राजस्थान है और कर्नाटक, सॉरी राजस्थान और यूपी है। बाकी आप यहाँ पे महाराष्ट्र और कर्नाटक के बीच में ही चूज़ कर सकते हो कि कहाँ पे ये बीच पाया जाता है। तो इस तरीके के भी UPSC ऑप्शन देती है कि आप सोचने पे मजबूर हो, ठीक है। तो देखिए गुजरात का यहाँ पे आपको एक देखने को मिलेगा जो कि शिवराज बीच है। दीव का आपको घोघला बीच देखने को मिलेगा। कर्नाटक का तो अभी पादुबिद्री एंड कासारगोड बीच है, दोनों एक में ही इसको बोलते हैं। और कपाड़ बीच है जो कि केरल का है। एंड then यहाँ पे अंडमान एंड निकोबार का राधा नगर बीच है, बहुत ही खूबसूरत बीच है, इसको ज़रूर घूमने जाइएगा जब भी अगर आप लोग अंडमान जाते हो तो। आंध्र प्रदेश का ये ऋषिकोंडा बीच है एंड उड़ीसा का ये गोल्डन बीच है। तो ये आठ राज्य है जो कि आप लोग देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे तो सात है लेकिन चंद्र चंद्रभागा बीच भी है, उसको भी ध्यान रखना है। अब ये सर्टिफिकेशन के बारे में देखते हैं, यानी कि सर्टिफिकेट मिल गया है कि हाँ ये तो एकदम हंड्रेड परसेंट सही है कि हाँ यहाँ पे इसको ब्लू फ्लैग का दर्जा दिया गया है। कौन देता है? तो ये है यहाँ पे फाउंडेशन फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन, इनके द्वारा ये सर्टिफिकेशन दिया जाता है, एक साल में एक बार दिया जाता है, ठीक है। ब्लू फ्लैग बीच जो है ये इको टूरिज्म में आपका मॉडल है, यानी कि यहाँ पे टूरिस्ट को एकदम साफ साफ सुथरा और एकदम हाइजीन बाथिंग फैसिलिटी यहाँ पे वाटर मिलेगा, सारी चीज़ें फैसिलिटी यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से दी जाएगी।
साथ ही साथ आप देखो कि इस सर्टिफिकेशंस को देने के लिए यहाँ पे 33 क्राइटेरिया होते हैं, जिसमें कि चार यहाँ पे मेजर हेड है। तो क्या क्या यहाँ पे चार मेजर हेड है? तो एजुकेशनल देखने को मिलेगा कि इन्वायरमेंट एजुकेशन और इन्फॉर्मेशन कितना यहाँ पे इन्वायरमेंट को लेकर एजुकेटेड है और इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। बाथिंग वाटर क्वालिटी कैसी है उस बीच की और इन्वायरमेंट मैनेजमेंट कैसे कर रहे हैं उस बीच में, कंजर्व कर रहे हैं कि नहीं इन्वायरमेंट को। फोर्थ है कि सेफ्टी और सर्विसेज, यानी कि किस तरीके का सेफ्टी उस बीच में है और कैसे कैसा सर्विस प्रोवाइड किया जा रहा है उस बीच में। ये ऐसे चार मेजर कैटेगरी है जिसके बेसिस पे कोई भी इस बीच जो है अगर ये चारों बेसिक कैटेगरीज को अगर वो पार कर लेते हैं तो उनको यहाँ पे ब्लू फ्लैग का दर्जा दे दिया जाएगा। इंडिया में आप देखो कि अपना खुद का इको ले, इको लेवल जो बीम है उसको यहाँ पे लॉन्च किया गया है। BEAM stand for beach environment and aesthetic management services, जो कि यहाँ पे इंटीग्रेटेड कोस्टल जोन मैनेजमेंट के अंदर लाया गया है। इसमें क्या है कि कोस्टल वाटर में जो भी पॉल्यूशन है उसको रोकने की कोशिश की जाएगी, सस्टेनेबल डेवलपमेंट किया जाएगा, यानी कि ऐसे डेवलपमेंट बीचेस की फैसिलिटी को करना है जिससे कि आज की जनरेशन को तो सारी फैसिलिटी मिल रही है, लेकिन आगे आने वाली जनरेशन भी अगर यहाँ पे घूमने आए तो उनको भी बहुत अच्छा लगे, बहुत मज़ा आए। साथ ही हमारे जो कोस्टल इकोसिस्टम है उसको प्रोटेक्ट करना है और कंजर्व करना है, और जो नेचुरल रिसोर्सेज है उसको भी प्रोटेक्ट करना है और कंजर्व करना है। तो ये सारे चीज़ें हैं जो कि यहाँ पे इको लेवल जो बीम्स है उसके अंदर ये बातें रखी गई है। ओके, तो आइए देख लेते हैं कुछ और यहाँ पे मिसलेनियस में जो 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 टॉपिक है। तो सिक्स मास एक्सटिंक्शन है। तो सिक्स मास जो एक्सटिंक्शन है इसका कहने का क्या मतलब है, यानी कि मास एक्सटिंक्शन हो रहा है, यानी कि यहाँ पे आपकी जो डिग्री है एक्सटिंक्ट करने की वो यहाँ पे बढ़ते जा रही है, या फिर जो अर्थ है वो ज़्यादा से ज़्यादा थ्री क्वार्टर जो यहाँ पे स्पीसीज है वो कम हो रही है, यानी कि सिक्स मास एक्सटिंक्शन यानी हमारे यहाँ जितनी भी स्पीसीज है वो बहुत तेज़ी से कम होती जा रही है। अब तक आप देखो कि हम लोग फाइव मास एक्सटिंक्शन में थे, यानी कि 450 मिलियन ईयर्स में टोटल जो है हमारे यहाँ 70 to 95 percent species of plant, animal और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो है वो ख़त्म हो चुके हैं। सबसे अच्छा तरीका है इसको समझने का big five mass extinction. First आप देखो तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि ये कब का बताया जा रहा है, तो ये ऑर्डोविशियन टाइम का है जो कि 440 मिलियन ईयर्स अगो है। यहाँ पे बताई गई है कि 85 परसेंट जो सारे स्पीसीज़ है ना, जैसे कि मरीन स्पीसीज़ हो गए, इनवर्टिब्रेट हो गए, तो ये सब जो है आपका ख़त्म हो चुके हैं। उसके बाद आता है सेकेंड मास एक्सटिंक्शन, जिसमें कि कहा जा रहा है कि 75 परसेंट सारे स्पीसीज़ ख़त्म हो चुके हैं। उसके बाद आपका परमियन आता है। परमियन में आपका थर्ड मास एक्सटिंक्शन है, जिसमें कि कहा जा रहा है कि 95 परसेंट जो सारे स्पीसीज़ हैं, चाहे वो मरीन एनिमल्स हो, वो सब खत्म हो गए। और फोर्थ मास है जिसे कि हम लोग यहाँ पे जुरासिक मास कहते हैं, जुरासिक पीरियड कहते हैं, तो यहाँ पे 80 परसेंट जो सारे स्पीसीज़ है वो यहाँ पे ख़त्म हो गए। फिर फिफ्थ मास आया था जिसे हम लोग क्रिटासीसियस कहते हैं, तो यहाँ पे जो है हमारा 76 परसेंट जो सारे स्पीसीज़ है वो यहाँ पे ख़त्म हो चुके हैं। ठीक है, अब हम लोग बात कर रहे हैं सिक्स मास यहाँ पे एक्सटिंक्शन। तो सिक्स मास एक्सटिंक्शन है जिसमें कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि काफ़ी हद तक 75, 70 टू 95 परसेंट तक जो यहाँ पे आपकी स्पीसीज़ है वो ख़त्म हो चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि अगर हम लोग न्यू रिसर्च के अकॉर्डिंग देखें तो सिक्स मास जो एक्सटिंक्शन है ना, ये one of the most serious environmental threat है, जो कि आज के डेट में आपको देखने को मिलेगा कि जो परमानेंटली कुछ ऐसी स्पीसीज भी हमारे अर्थ से ख़त्म हो चुके हैं जिनका बहुत ज़्यादा कॉस्ट था, बहुत ज़्यादा जो है उनकी ज़रूरत थी। तो ये कैसे होते जा रहा है, इसको एंथ्रोपोसिन एक्सटिंक्शन कहा जा रहा है, क्योंकि एंथ्रो हमारे ह्यूमन एक्टिविटीज़ के कारण जो है इतना ज़्यादा हम लोग यहाँ पे काम करने लगे हैं जिसके कारण जो है स्पीसीज़ की लॉस हो रही है। ह्यूमन कॉस्ट भी एक्सटिंक्शन देखने को मिल रहा है। 400 वर्टिब्रेट स्पीसीज़ है जो कि लास्ट सेंचुरी में एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। तो ये सारे कुछ जो है आपको देखने को मिलेगा कि रीज़न है, ठीक है। उसके बाद आते हैं लॉकुस्ट अटैक भी देख लेते हैं कि ये होता क्या है। एक्चुअली आप देखो कि रिसेंटली जो स्वैम्स ऑफ डेजर्ट लॉकुस्ट है वो यहाँ पे इंडियन स्टेट में घुस गए थे, यानी कि जो ग्रास होफर जैसे कुछ कीड़े होते हैं जो कि जब फसल उगते हैं ना तो उस समय वो सारे फसल में लगकर जो है ये कीड़े पूरे फसल, पूरे खेत के खेत खा जाते हैं। छोटे से कीड़े होते हैं लेकिन इनमें जान इतनी होती है और भूख इतनी होती है ना कि पूरे के पूरे खेत ये साफ़ कर देते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा ये डेजर्ट लोकस्ट से ना बहुत ज़्यादा तंग आ जाते हैं। हमारे राजस्थान वाले एरिया में आप देखो, हरियाणा पंजाब वाले एरिया में देखो, पूरी हमारी जो किसानों की जो मेहनत है उसको ये पानी में मिला देते हैं। एक्चुअली ये जो डेजर्ट लोकस्ट है ये ग्रास होफर फैमिली के ही मेंबर होते हैं, जिनकी लाइफ स्पैन कितनी होती है तो नब्बे दिन। मुश्किल से ये तीन महीने जीते, लेकिन सोचते हैं कि तीन महीने जी रहे हैं तो धरती में जितनी भी चीज़ें हैं उसको खा पी के एकदम निपटा ले, है कि नहीं। वैसे ही कुछ लगता है इनका हालत। तो देखिए टोटल जो लोकोस्ट है ना उसमें से चार स्पीसीज़ आपको लोकोस्ट की देखने को मिलेगा जो इंडिया में पाए जाते हैं। पहले तो है डेजर्ट लोकोस्ट जो कि काफ़ी खतरनाक है, बहुत ज़्यादा ये पूरे खेत की खेती उजाड़ दिए थे लास्ट ईयर। माइग्रेटरी ये लोकोस्ट है और बॉम्बे लोकोस्ट है और ट्री लोकोस्ट है, ठीक है। तो ये चारों लोकोस्ट के बारे में ध्यान रखिएगा। डेजर्ट लोकोस्ट जो है वो यूजुअली रेस्ट्रिक्टेड है कहाँ, सेमी एरिड और डेजर्ट ऑफ अफ्रीका में। Near east, south west Asia, ये सारे जगह पे आपको देखने को मिलेगा कि हाँ जब रेन यहाँ पे 200 मिलीमीटर से कम होता है तब ये सारे एरिया में जो है ये काम करते हैं। साथ ही जो डैम्प सॉइल है ये अपने वहाँ पे अंडे देते हैं। और डेजर्ट लोकस्ट लोकस्ट की बात करूँ तो ये बाईफेसिक एनिमल है। बाईफेसिक कहने का क्या मतलब होता है कि ये जो है ना दो इंटायरली डिफरेंट फॉर्म के होते हैं, यानी कि एक ऐसे यहाँ पे आपके ग्रास होफर होते हैं जो कि दो तरीके के ये एक में होते हैं। और सॉलिडेटरी फॉर्म में आप देखो तो ये जो है ब्राउन कलर के होते हैं और रिलेटिवली ये क्रॉप के लिए काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल होते हैं। तो ये भी प्रॉब्लम है, आप देखते हो कि मेनली ये जो है ना फसल बर्बाद कर देते हैं इसीलिए। अगर हम लोग स्वैम्प देखें तो इसमें 40 टू 80 मिलियन एडल्ट्स होते हैं, यानी कि एक ग्रुप होता है जिसमें कि आपके ग्रासहोफर के ना ये 40 टू 80 मिलियन एडल्ट्स होते हैं ए वन स्क्वायर किलोमीटर में, और वो जो उड़ते हैं उनकी स्पीड आप देख सकते हो 16 टू 19 किलोमीटर पर आवर है। ये डिपेंड करता है कि कितने तेज़ी से जो है हवा बह रही है, और एक दिन में तो ये डेढ़ सौ किलोमीटर तक भी फ्लाई कर सकते हैं। क्या कैपेसिटी है इनकी, है कि नहीं। ये ओमनीवोर्स है और एक जो एडल्ट डेजर्ट लोकस्ट है ना ये रफली उनकी जो वेट होती है वो दो ग्राम की होती है, ठीक है। दो ग्राम तक का ये फ्रेश फूड जो है हर एक दिन खा जाते हैं। और ओवरऑल और आप देखो तो तीन इनकी ब्रीडिंग सीज़न है, यानी कि कब कब ये आते हैं तो विंटर ब्रीडिंग है, यानी कि नवंबर से दिसंबर के बीच में इनको भूख लग जाती है, खाने दौड़ जाते हैं। स्प्रिंग सीज़न है, यानी कि यहाँ पे आपका जनवरी टू जून है, और समर ब्रीडिंग है, यानी कि जुलाई टू अक्टूबर है। यानी कि क्या बचा, कुछ भी नहीं बचा। <laughs> कहने के लिए तीन ब्रीडिंग सीज़न है, ये तीन सीज़न में इनको डिवाइड कर दिया गया, लेकिन ये खाते पूरे दम भर है, ठीक है, तीन महीने जिएंगे लेकिन सोचते कि पूरा खा पी के निपट लें। इंडिया में आप देखो कि ओनली वन यहाँ पे लोकस्ट ब्रीडिंग सीज़न है और ये समर सीज़न है। हमारे इंडिया में कौन सा है, तो गर्मी के टाइम में ही आपको ये ब्रीडिंग देखने को मिलेगा। ये चीज़ें ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब मेनली आप देखो कि ब्रीडिंग मूवमेंट लोकस्ट का कैसे होता है, तो इनका थोड़ा एरिया आप देख लो, ये इंडिया में बताया जा रहा है यहाँ पे समर ब्रीडिंग। और एक्चुअली आप देखो ये ईरान से ही और जो यहाँ पे हॉर्न ऑफ अफ्रीका है यहाँ से ये उड़ते हुए आते हैं और जून के महीने में ही आते हैं जब हमारे यहाँ मानसून आता है तो। और स्प्रिंग ब्रीडिंग आप देख सकते हो ये वाले एरिया में है, स्प्रिंग ब्रीडिंग यहाँ पे भी देखने को मिलेगा, समर ब्रीडिंग यहाँ पे भी है, समर ब्रीडिंग यहाँ पे भी है। तो इनका एरिया देखते जाइए, काफ़ी खतरनाक है ये, इसलिए इसको इस तरीके से मैप किया गया है। तो हमारे भारत में कब आते हैं, तो जून के टाइम में ये आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और मेनली आप देखो कि सोमालिया, ईरान वाले, सॉरी सोमालिया, यहाँ पे जिबूती, इथोपिया, ये वाले एरिया से आपको आते हुए दिखेगा। मेनली क्या रीज़न है, मतलब कि रिसेंट जो इतना लोको, लोकोस्ट अटैक हुआ था, इसका रीज़न क्या है? रीज़न है कि फेवरेबल यहाँ पे वेदर कंडीशन है, इनका वेदर कंडीशन बहुत फेवरेबल होता है। मोस्ट ऑफ द जो अटैक है वो आपको जो है लोकस्ट स्वैम जो है वो इंडिया में 1993 से ही देखने को मिल रहा है और मेनली ये राजस्थान वाले एरिया में ही तबाही मचाते हैं। तो ये ट्रैवल करते हैं, घूमते फिरते आते हैं राजस्थान से गुजरात, मध्य प्रदेश, यूपी और इवन महाराष्ट्र में भी आते हैं, ठीक है। इंडियन ओशन डाइपोल का भी यहाँ पे बहुत महत्वपूर्ण कारण है। इंडियन ओशन डाइपोल क्या होता है कि आप देखो कि इंडियन ओशन वाले रीजन में जब इंडियन ओशन डाइपोल पॉजिटिव हो तो कहने का मतलब है कि बारिश अच्छी होती है उस समय, यानी कि यहाँ पे जो है आपका अरेबियन ओशन में टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ जाता है। और अगर ये नेगेटिव होती है यानी कि यहाँ पे अरेबियन ओशन वाले रीजन में टेम्परेचर घट जाता है और बे ऑफ बंगाल वाले रीजन में टेम्परेचर बढ़ जाता है, तो उस समय हमारे यहाँ मानसून अच्छी नहीं आती है। तो मानसून अच्छी आती है तो उसका एक वन ऑफ द रीज़न है पॉजिटिव इंडियन ओशन डाइपोल का, ठीक है। तो ये आप देखो कि मेनली जो डेजर्ट लोकस्ट है ना, उनकी ब्रीड ब्रीड जो है वो आपके कुछ देशों में देखने को मिलेगा उसके एरिया में और ईस्टर्न कोस्ट में है अफ्रीका के, जिसे हम लोग हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहते हैं, ठीक है। साइक्लोन भी इसका वन ऑफ द रीज़न है। देखिए साइक्लोनिक स्टॉर्म है जिसे हम लोग मेकुनू, लु, लुबान ये सब कहते हैं, जिसमें कि हमारे ओमान के, यमन ये सब स्टक कर गए थे। तो एक साइक्लोन भी यहाँ पे फेवरेबल कंडीशन बनाता है जिसके थ्रू हम लोग देखते हैं कि हाँ कहीं ना कहीं ये लोकोस्ट अटैक हो रहा है। विंड मूवमेंट है, जितना तेज़ी से विंड मूव करेगा उतनी ही तेज़ी से ये लोकोस्ट जो है वो फ्लाई करते हैं, ठीक है। तो लो प्रेशर एरिया है जो कि यहाँ पे साइक्लोन अम्फन के द्वारा क्रिएट किया गया था बे ऑफ बंगाल वाले रीजन में, जिससे कि जो वेस्टर्ली विंड है ना वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ हुआ था और इसी के कारण लोकोस्ट जो है ना वो साउथ एशिया में मूव कर पाए थे। और वेस्टर्लीज भी है, वेस्टर्लीज एक ऐसी विंड है जो कि आपका वेस्टर्न वेस्टर्न डायरेक्शन से आता है, ठीक है। और ये जो रेनफॉल लाते हैं ये हमारे नॉर्थ और वेस्टर्न इंडिया में ही देखने को मिलेगा, लेकिन मेनली जो वेस्टर्लीज हैं इसके कारण भी बहुत सारे जो है लोकोस्ट अटैक देखने को मिलता है। So these are the some reasons जिसके कारण हम लोग इंडिया में देखते हैं कि यहाँ लोकोस्ट अटैक हो रहा है। क्या क्या स्टेप्स लिया गया है हमारे सरकार के द्वारा? तो देखिए सबसे पहले लोकोस्ट वार्निंग ऑर्गेनाइजेशन है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर और फार्मर वेलफेयर के तहत है, जो कि लोकोस्ट अटैक जब होने वाला रहता है तो उससे काफ़ी पहले वो वार्न कर देते हैं। जैसे इस बार भी आप देखो लास्ट ईयर जब यहाँ पे लोकस्ट अटैक हुआ था राजस्थान वाले रीजन में तो वार्न कर दिया गया था। 200 लोकस्ट सर्किल ऑफिसर्स है जिसको सेट किया गया है कि वो सर्वे करे और मॉनिटर करे जो भी अटैक हो रहा है। पेस्टिसाइड का यूज़ किया जाता है, जैसे आप इस बार देखे थे कि ड्रोन का हेल्प करके जो है पेस्टिसाइड की छिड़काव की गई थी, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा जो लोकस्ट अटैक वो ना हो, फसल बर्बाद ना हो, ठीक है। साथ ही आप देखो सेंटर के द्वारा कंपेंसेटेड किया गया है कुछ फार्मर्स को, जो भी जिनका भी यहाँ पे लॉस होता है ना, तो उनको यहाँ पे पैसे वगैरह दे दिया जाता है और ये सारे पैसे वगैरह डिजास्टर जो हमारे यहाँ फंड है, नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड, उसके तहत ये दे दिया जाता है। हिंदुस्तान इंसेक्टिसाइड्स लिमिटेड है, जो कि अब यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो मैलेथियन जो है उसकी सप्लाई में और प्रोडक्शन में दिया जाता है। ड्रोन भी यूज़ किया गया है पेस्टिसाइड को स्प्रे करने में और सारे टॉल ट्रीज़ में, बड़े बड़े जो ट्रीज़ होते हैं ना, उसके लिए ड्रोन का इस्तेमाल किया गया था। रेगुलर कंडीशन है साउथ वेस्ट एशियन कंट्रीज़ के साथ, जो कि अफगानिस्तान, ईरान, पाकिस्तान है, जहाँ पे लोकस्ट अटैक बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये देशों का नाम भी याद रखना है, हमारे साथ साथ कौन कौन ग्रसित है, तो अफगानिस्तान, ईरान और पाकिस्तान, ठीक है। तो ये सारी बातें हैं। तो गाइज़ आज के लिए इतने ही रखते हैं क्योंकि टाइम हो चुका है। तो इसी तरीके से पढ़ते रहिए। I hope कि आपकी आज की लेसन आपको अच्छी लगी होगी। इसके साथ आपको vision ias की मंथली मैगजीन की भी लेसन मिलते जा रही है, तो उसे भी अच्छे से देखते जाइए, कवर करते जाइए, क्योंकि PT365 उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना आपका मंथली करंट अफेयर्स भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये रिवीजन के लिए इंपॉर्टेंट है और वो आपका मेंस को भी कवर करेगा, तो दोनों मैगजीन्स को साथ लेकर चलते रहिए। अगर आपको vision ias की टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करनी है तो उसके लिए आप लोग मेल कर सकते हो, जिसकी जीमेल आईडी मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई हूँ। वहाँ आप लोग मैसेज कीजिएगा, मीन्स मेल कीजिएगा, तो आपको डिटेल पता चल जाएगा। vision ias की टेस्ट सीरीज़ भी आप लोग देते रहिए। प्रीलिम्स की जो टेस्ट है उसको अभी आप लोग मत छोड़िए, ऐसा नहीं है, बराबर आप टेस्ट देते रहिए तो प्रीलिम्स का जो आज की डेट में इतना टफ होते जा रहा है सिचुएशन, तो वो कहीं ना कहीं आप टैकल करने में आसानी फील करोगे। तो मिलते हैं कल हम लोग इसी टाइम पे। अगर आपको ये लेसन अच्छा लगता है तो मुझे मोटिवेट करने के लिए लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आप लोग को डेली बेसिस पे यहाँ पे लेसन देखने को मिले। सो आज के लिए इतना, मिलते हैं इसी टाइम पे कल। Thank you.